वेल्कम बाग तो मैं चैनल इन लाइबरी लाइनिंग मैं सीमा और मैं सुवावत करते हूं आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पर आज मैं आपके पस लाइबरी से रिल्टे जो विकेंसी आपके लेकर आई हूं सबसे पहले जो विकेंसी हमार पास आई है वह दो एड्यूकेशन कमेटी ओफ द वहेश्वरी समा सुसाइटी जैपूर के तरफ से है और यह जो सोसाइटी है यह जो जैपूर में है तिलकनगर म पर यहां पर जो ने वांडियूकेंसी निकाली ते लिए है यह पर जो नो ने वेकेंसी निकाली हुई है यह पर पीजिक्स फिसिकल एज्यूकेशन एंगलिशन कम्पीटर सैंस करीए है इसके बाद तो आप ng G PS धिद्याहरनगर स्कोल के लिए जो ङोड़ेंसी हैं यह जो जो ङकलि है यह पीजटी आंग्ट इंग्लिष और मैड्समें निकाली होई रिमार इसके बास ठीजहने gonna have your े यह McConnell का लिए मैं ब्री।-खेजटी रिघ्जकी चै निकाली हुई है जो Science and English में है Next school है यह MPS International तिलक नगर स्कूल है यहाँ पर जो वेकेंसे निकाली हुई है इन्होंनों यह PGT लेवल और PTI के लिए है जो कि Physics and Physical Education में निकाली हुई है इसके बाद जो वेकेंसे निकाली है यह MPS अजमे रोड स्कूल के लिए है यहाँ पर जो वेकेंसे निकाली हुई है यह PTI में फिजिकल एडुकेशन और P.R.T में असेस्टी एंड मैज के लिए है Next is a school है वो MPS कलवर रोड के लिए स्कूल है यहाँ पर जो वेकेंसे निकाली हुई है यह P.G.T, History, Mass Media and T.G.T, English and Mass के लिए है Next है MPS चौहर नगर स्कूल और महेश्वरी गर्ल्स PG College प्रताब नगर जो इसके में लाइबरेन के वेकेंसी है रिशाप्शनिस्ट के लिए जो वेकेंसे निकाली है यह MPS प्रताब नगर, MPS कलवर रोड, MPS संस्रिती जगतपरा स्कूल के लिए है इन सभी के लिए जो इनोने Eligibility मांगी होई है PGT और TGT के लिए इनोने trained post graduate in respective subject with minimum 2 years of experience of the post applied यनकी आपके पास minimum 2 years का आपके पास experience होना चीए teaching होई and PRT और PTI के लिए trained graduate with minimum 2 years of experience for the post applied next time for pre-primary teacher graduate with MONT teacher training candidate should not be more than 35 years of age यनकी आपके जो एज है वो 35 years से जादा नहीं होना चीए लेसन 35 years आप महापे अप्लाय कर सकते है and librarian के लिए आपके पास BLIS की यहां पे डिग्री मागी हुई है with minimum 2 years of relevant experience for receptionist अगर आपके अपके अप्लाय करना चाहते हैं तो आपके पास graduate या पर post graduate की डिग्री होनी चाहिए with minimum 2 years of relevant experience यहां पे इसके साथ इनोंने एक note यहां पे mention किया हुआ है fluent in English is must for all the post with good computer skills salary will not be considered for outstanding and deserving candidate candidate may only apply online at their website candidate may appear for the written test for the above mentioned position serial 1-16 along with their latest CV and passport size photograph on 12-6-2022 Sunday यानि कि आपका जो serial number 1-16 के अगर आप इंप्लाइ करने के लिए है तो आप 12 जून को आप 9 o'clock आप MPS International School तिलक नगर में जो है जैपर में आप आप पहुन सकते हैं आपके जो लेटेस्ट सेवी है पासपोर साइज फोटो और आपके रिलेवेंट जो पी डोकिमेंट्स हैं उनके साथ नहापर जाके आपका एक रिटेन टेस्ट होगा जिसके लिए आप अप्लाइ करना चाहते हैं अगर आप पर उस रिटेन टेस्ट वह आपको क्लियर हो जाता है तो आप यहां पर स्लेक्टिड मौने जाएंगे और किसी बितरा कि अगर आपको कोई क्वेरी है तो यहां पर स्कूल में अपना कॉंडक्ट कीजिए आप इस रेशाप्शन पर कॉल कर सकते हैं अपनी क्वेरी आप सॉल्व कर सकते हैं इसके बास जो नेक्स्ट वेकैंसी हमारे पास आई है वो है जी वी अचारे इंसिटूट ऑफ इंट्रिंग टेक्नॉलोजी की तरफ से यहां पर इन्होंने जो वकैंसी निकाल लियो हुई है यह असिस्टेंट प्रोफेसर और अडशिट प्रोफेसर की तरफ से है जो के प्रिंसिपल सेवल इंजिनरी कंप्यूटर इंजिनियर, कंप्यूटर साइट्स इंजिनियर, मेकैनिकल इंजिनियर, मैथेमाटिक, केमिस्ट्री, फिजिक्स, इंगलिश, सिस्टम एड्मिन, लैब, असिस्टेंट, फ्योर्क, अकांटेंट और लैबिरिन के लिए है इहां पर अगर आप इंटर्शिट है तो आप अपना जो सीवी है यहां पर इनको मेल कर सकते हैं और कोई दी क्वेरी है तो आप अपने इंग कोंटेट कर सकते हैं नेक्स्ट विकेंसिया अबर परस आईए जीवी अचार रहे पॉल टेकनिक के तरफ से और यहां पर जो विकेंसिय इन्होंने निकाली हुए है प्रिंसिपल में एक पोस्ट के लिए विकेंसिया है एक पोस्ट के लिए 6 पोस्ट के लिए विकेंसिया है मेकानिकल इंजिनरिंग के लिए 6 पोस्ट के लिए विकेंसिया है Civil Engineering के लिए 6 पोस्ट के लिए vacancy है Electronic and Telecommunication Engineering के लिए 3 की Applied Mathematics के लिए 2 पोस्ट की लिए vacancy है Applied Chemistry के लिए 2 की Applied Physics के लिए 1 की Lab Assistant 6 Clerk 3 System Admin 2 Workshop Instructor 3 यहां पर जन्हों नोट दिया हुआ है Higher Start in Salaries for the Deserving Candidate Please submit your application, photograph and resume with a supporting document within 7 days Or mail your document to gvapsjobs.gmail.com So अपना जो CV है आप यहां पर within 7 days में आप अपना यहां पर सेंड कर सकते हैं अगर आप यहां पर किसी भी पोस्ट लिए आप इंटरस्टेट हैं यहां पर जो नोने विकेंसे निकाली हुई है यह MBA, Teaching Staff, Director, Professor, Associate Professor and Assistant Professor के लिए है और नोन टेचिंग में जो नोने विकेंसे निकाली हुई है यह Admin Officer, Lab Assistant, Lab Assistant and Clerk के लिए यहां पर इसके लिए जो नोने qualification मांगे हुई है तेज के ल, Experience, AICTE, UGC, Norms के आप से आपको salary प्रवाइड के जाएगी और qualification भी यहां पर उसी के साब से आप यहां पर मांगे हुई है अगर आप Interested है तो Interested Candidate मैं download the application form from the website of the school website और obtained from the office of the college on any working rates and send the application form to the chairman of the institute Duly completed along with a visible copy of all history module, JMCs, Duly Experience certificate etc by the registered post E-mail by hand अपना आपर जो आप रजुमे है और जो भी documents है आप इनको email भी कर सकते है अब बाइढ भी उनको यहां पे यहां पर शुम्मिन करा सकते हैं विर इन 20 देज जुन तुरासन टी टी गई है अब भी प्लिकाशन फर्म आप अलुट एक नोट और यहां पर इंशन किया हुआ है only eligible candidate applicants who application form is or are received in the institute as well in the office of the dc dc mdu in duty it will be called for the ndu number of post can be increase or decrease at the time of the interview as per the requirement जरूरी निये कि जितने भी post यहां पर mention की होई हो उतने ही आपको आपर मिले कि इनके पर depend करते हैं तो वो उनको यहां पर increase or decrease भी कर सकते हैं तो अगर आप यहां पर प्रेश्टिट है तो अपना जो सीवी है और वागी जो भी आपकी डोक्यमेंट्स है उनको जो मेल कर सकते हैं या फिर आप आय हैं भी हाँ पर आप सम्मिट करा सकते हैं तो जोड़े यह मेरे चैनल के साथ और इस तारा की वीडियोज आपको मिलती रहेंगी मेरा चैनल आपक comments करते रहेजिए thank you